शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वस्यार्ति हरे देवी नारायणी नमस्तुते। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, ये सारी बातें आपको बताऊंगा। इसके बाद बात करेंगे आज के महामंत्र की कि आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। बारह राशियों के भी बारे में विस्तार से बताऊंगा कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन सेना में नौकरी करेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको भूमि भवन प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, किसको आयात निर्यात से धन लाभ होगा, कौन विदेश जाएगा, सावधानी क्या बरतेंगे, उपाय क्या करना है और किस अंक के प्रयोग करने से आपकी महान उन्नति हो सकती है, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, ये सारी बातें हम आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 24 MAY 2024 दिन है शुक्रवार। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के पच्चीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के दस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा वृश्चिक राशि में, अनुराधा नक्षत्र है, कृष्ण पक्ष है, शिव योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है प्रातः ग्यारह पचास से लेकर के दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है सुबह दस बज के चौंतीस मिनट से लेकर बारह बज के अट्ठारह मिनट दोपहर तक रहेगा। पश्चिम दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है वृश्चिक राशि में, तो आज आपको ध्यान रखना है कि इमोशंस में आकर के बहुत ज़्यादा भावुकता में बह के कोई निर्णय नहीं लेना है, गुस्सा पर नियंत्रण करना है। अपने को चैनलाइज होकर के टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए। आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। राहु काल में कोई भी कार्य मत करिए और यदि कोई महत्वपूर्ण कार्य करना चाहते हैं तो शुभ मुहूर्त में शुभ तिथि में करना आपके लिए बेहतर रहेगा। खास तौर से दिशाशूल में यात्रा करने से बचना चाहिए, लेकिन लगता है कि यात्रा अपरिहार्य है तो आपको क्या करना है कि एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम ह्रीम श्रीम क्रीम श्रीम कुबेराय अष्टलक्ष्मी मम गृहे धनम पूरय पूरय नमः। यह जो महामंत्र है बहुत ही महत्वपूर्ण मंत्र है। अगर आप इसका नियमित जप करते हैं तो आपके जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी और आपके घर में धन धान्य वैभव की वृद्धि होगी, आपकी परेशानियां समाप्त होगी। तो इसका आप नियमित जप करें, आपके लिए फायदेमंद रहेगा।